नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम डिसकस करेंगे कि रोसुकेम A.Capsule का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, रोसुकेम A.Capsule को कैसे लेना चाहिए और रोसुकेम A.Capsule की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, और यहाँ भी डिसकस करेंगे कि रोसुकेम A.Capsule को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, रोसुकेम A.Capsule के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है, रोसुकेम A.Capsule के अंदर सॉल्ट कमपोजीशन रोसुवेस्टेटिन और एस्पिरिन होता है, रोसुकेम A.Capsule के लेवल अधिक होने पर शरीर की नसों में धीरे-धीरे कोलेस्टेटिन जमा होने लगता है, जिसकी वजह से शरीर की नसों में ब्लड का सर्कुलेशन कम होने लगता है, ब्लड का सर्कुलेशन कम होने की वजह से दिल का दौरा पढ़ने का और लखवा लगने का जोखिम अधिक हो जाता है, रोसुकेम A.Capsule शरीर में बैड कोलेस्टरॉल के लेवल को बढ़ता है, इसके अलावा रोसुकेम A.Capsule खून को पतला करता है, जिसकी वजह से दिल का दौरा और लखवा लगने का जोखिम कम हो जाता है, जिन व्यक्तियों को पहले कभी दिल का दौरा या लखवा लग चुका है, ऐसे व्यक्तियों को भी डौक्तर आगे दिल के दौरे या लखवा लगने के जोखिम को कम करने के लिए भी रोसुकेम A.Capsule को लेने की सला दे सकते हैं. साइड इफेक्ट्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में रोसुकेम एक कैपसूल की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं. लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में रोसुकेम एक कैपसूल की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते ह जैसे सिरदर्ध होना, बधजमी, शरीर में कमजोरी वधकान होना, नाक से खून आना, पेट से गैस निकलना, कब्ज और कुछ व्यक्तियों में दस्त होने की समस्या भी हो सकती है. रोसुकेम एक कैपसूल की वज़ा से ब्लड शुगर लेवल अधिक हो सकता है. रोसुकेम एक कैपसूल की वज़ा से कोई चोट लगने के बाद ब्लीडिंग होने का जोखिम अधिक हो जाता है. अगर आप रोसुकेम एक कैपसूल को ले रही हैं और आपको अगर ज्यादा चोट लग गई है तो आपको तुरंथ ही नजदी की हॉस्पिटल में जाना चाहिए ताकि अधिक ब्लीडिंग होने के जोखिम को कम किया जा सके. कुछ व्यक्तियों में रोसुकेम एक कैपसूल की वज़ से लिवर डैमेज भी हो सकता है. इसके अलावा रोसुकेम एक कैपसूल की वज़ से शरीर की मासपेशियों में दर्द, जोडों में दर्द और कमर में दर्द आदी साइड इफेक्ट्स भी रोसुकेम एक कैपसूल की वज़र से हो सकते हैं. अगर आपको रोसुकेम एक कैपसूल को लेने के बाद शरीर की मासपेशियों या जोडों में बहुत तेज दर्ध होता है, तो आपको तुरंथ ही डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए, क्योंकि ये लक्षन रैब्डोमायोलिसिस के भी हो सकते हैं रैब्डोमायोलिसिस होने पर मासपेशियों के टिश्यू डैमेज हो जाते हैं. मासपेशियों के टिश्यू डैमेज होने की वज़़से मासपेशियों से मायोगलोबिन नाम का एक प्रोटीन निकलता है, जो बलड में मिल जाता है, जिसकी वज़से किड्नी भी डैमेज हो सकता है अब हम डिसकस करेंगे की रोसुकेम एक कैपसूल को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है रोसुकेम एक कैपसूल को खाना खाने के बाद लेना रेक्मेंडेड होता है अठारा साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर रोसुकेम एक कैपसूल को दिन तो ऐसी स्थिती में डॉक्तर सरजरी करने से या दांत निकालने से एक से लेकर दो सप्ताह पहले रोसुकेम एक कैपसूल को रोकने की सला दे सकता है। इसलिए यदि आपकी सरजरी होने वाली है या आपको दांत निकलवाना है तो आपको रोसुकेम एक कैपसूल के बारे में डॉक्तर को बताना चाहिए। इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं के लिए रोसुकेम एक कैपसूल का सेवन करना सुरक्षित नहीं है। इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं को डॉक्तर की सला के बिना रोसुकेम एक कैपसूल को नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका रोसुकेम एक कैपसूल से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं